कस्त्रावत में पिछले दो दिनों से दिन भर मौसम गर्मे रहता और रात होते ही गरज के साथ बारिश होने लगती है। पानी गिरने से किसान चिंतित होने लगा है। किसानों का कहना है कि दिन बदिन मौसम बिगड़ता जा रहा है जिससे चना और गेहूं की फसलों को भारी नुकसान हो सकता है क्योंकि चना और गेहूं नाजुक फसल होती है। हलके बादल भी होने लगते हैं, तो चैने में इल्ली और विमारिया होने लगती हैं, जिससे फसल पूरी तरज से खत्म हो जाती हैं, किसान पहले भी नुकसान उठा चुके हैं, कस्त्रावा से अखिल खान की रिपोर्ट हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल S24 News, हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुलें